यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ बारा विमान है जो की 1964 में हिवाचर परदेश की लहौल घाटी में चंडिगर से लहता कुडान भरने के दोरान 102 कर्मियों के साथ दुरगटना ग्रस्त हो गया था विमान की अफशेश धाका ग्लेशियर बेस शीवर से समुदर तर से 6200 मीटर उपर पाए गए हैं चंडरभागा पेक पर सफाई करने गई थी एक टीम और वहाँ पर उसे विमान के अफशेश मिले हैं लहौल घाटी में अफशेश मिले हैं और बताया जा रहा है कि ये लापता विमान AAN 12 के अफशेश हो सकते हैं और साथ ही यहाँ पर बर्फ में दफान एक कंकाल भी मिला है कि सूचना मिली है उसके मुताबिक 1968 में भारती वाई सेना का एक विमान जो है वो तुरुगटना ग्रस्त हो गया था और हिमाचर प्रदेश की जो हमारे लाहुल स्पीति के इलाके में और उसमें बहुत बड़ी तादात में जो है एक सो दो यात्री उसमें थे जाती नहीं सैनिक थे उसमें वो तो सैनिक थे और अभी जो सूचना मिली है उस सूचना के मताबिक जो परवता रोही वहाँ पर जा रहे थे उनको बिवान का मलवभ भी मिला है और मलवे के साथ एक सब भी मिला है सब के अफशेश मिले हैं और अफशेश जो मिलने के परशाफ जो है उसको वो चंडीगठ मात के लिए ले जा जा रहा है और उस दिश्टी से सारी चीज़ों को ले करके और प्रॉपर जो इनिवेस्टिगेशन का एक प्रोसेस होता है इसका वो कम्प्लीट होने के प्रशात वो किसका था उस सारी चीज़ की जानकारी जब हासिल होगी उसके मताबिक फिर आगे हम कहने कि सिती में स्पोर पाएंगे हुआ हुआ है